maya खंडहर। टिकल के maya खंडहर Guatemala के वर्षावनों में गहरे छिपे हुए हैं। हवा से केवल मुट्ठी भर मंदिर और महल चंदवा के माध्यम से झांकते हैं। पत्थर की नक्काशी मौसम से पीटा जाता है। विशाल प्लाजा काई से ढके हुए हैं और विशाल जलाशय जंगल से घिरे हुए हैं। एकमात्र निवासी जंगली जानवर और पक्षी हैं। लेकिन 1200 साल पहले टिकल विशाल और शानदार maya सभ्यता के प्रमुख शहरों में से एक था जो अब दक्षिणी Mexico, Belize और Guatemala में फैला हुआ है। टिकल शायद एक लाख लोगों का घर था। फूस के खेत और खेत जहां तक आंख देख सकते थे वहां तक फैले हुए थे। उनकी सभ्यता इतनी स्थिर और स्थापित थी, उनके पास 400 साल की अवधि के लिए एक शब्द भी था। maya लगभग 2000 वर्षों तक फली फूली। कांटवहील या धातु के औजारों के उपयोग के बिना उन्होंने बड़े पैमाने पर पत्थर की संरचनाएं बनाई। वे निपुण वैज्ञानिक थे। उन्होंने तीन सौ पैंसठ दिनों के सौर वर्ष को ट्रैक किया और कुछ जीवित प्राचीन maya पुस्तकों में से एक में ग्रहण की तालिकाएं हैं। वेधशालाओं से, जैसे कि चीचेन इट्जा में, उन्होंने युद्ध के सितारे शुक्र की प्रगति को ट्रैक किया। उन्होंने 20 की आधार संख्या का उपयोग करके अपना गणित विकसित किया और शून्य की अवधारणा थी। उनके पास लिखने की अपनी प्रणाली भी थी। उनकी सभ्यता इतनी स्थिर और स्थापित थी, उनके पास 400 साल की अवधि के लिए एक शब्द भी था। maya समाज जीवंत था, लेकिन यह क्रूर भी हो सकता है। यह सख्ती से पदानुक्रमित और गहरा आध्यात्मिक था। देवताओं को प्रसन्न करने के लिए मनुष्यों की बलि दी जाती थी। अभिजात वर्ग ने भी खुद को यातना दी। पुरुष maya शासकों ने अपने लिंग की चमड़ी और महिलाओं को अपनी जीभ को छिद्रित किया, जाहिरा तौर पर उन देवताओं के लिए पोषण प्रदान करने की आशा में जिन्हें मानव रक्त की आवश्यकता थी। नौवीं शताब्दी में maya दुनिया को उल्टा कर दिया गया था। टिकल जैसे कई महान केंद्र वीरान थे। पवित्र मंदिर और महल संक्षेप में कुछ स्क्वेटर्स के घर बन गए, जिन्होंने एक बार प्राचीन इमारतों में घरेलू कचरा छोड़ दिया। जब वे भी चले गए तो टिकल को हमेशा के लिए छोड़ दिया गया और maya सभ्यता कभी ठीक नहीं हुई। सोलहवीं शताब्दी में स्पेनिश विजयविदों का सामना करने के लिए maya लोगों का केवल एक अंश बच गया। दशकों से पुरातत्वविद maya पतन के स्पष्टीकरण की खोज कर रहे हैं। कई सिद्धांतों को सामने रखा गया है, जिसमें युद्ध और आक्रमण से लेकर प्रवासन, बीमारी और अतिखेती शामिल हैं। कई लोग सोचते हैं कि सच्चाई इन और अन्य कारकों के संयोजन के साथ झूठ हो सकती है, लेकिन पारंपरिक सिद्धांतों में से कोई भी डिक गिल के लिए पर्याप्त नहीं था। उनका मानना था कि maya को जिस चीज ने तबाह कर दिया था वह सूखा था। हालांकि maya पतन की एकमात्र व्याख्या के रूप में सूखा अत्यधिक विवादास्पद था। लट्टू भारी सूखा। maya सूखे की तबाही का पुनर्निर्माण डिक गिल maya सभ्यता के पतन की व्याख्या करने वाले एक साहसिक नए सिद्धांत को सामने रखने के लिए सबसे असामान्य व्यक्ति थे। जब उसने सुराग के लिए अपना शिकार शुरू किया किया तो वह वास्तव में एक बैंकर था।
maya के साथ उनका प्रेम संबंध 1968 में वापस शुरू हुआ जब उन्होंने छुट्टी के दौरान दक्षिणी Mexico में चीचेन इट्जा का दौरा किया। maya खंडहर, वे कहते हैं, वास्तव में उसे छुआ। उन्होंने maya पतन की पहेली को हल करने का संकल्प लिया, लेकिन उनके पास अभी भी आगे बढ़ने के लिए एक बैंकिंग कैरियर था। 1980 के दशक की शुरुआत में भाग्य ने टेक्सास बैंकिंग संकट के साथ कदम रखा। पारिवारिक बैंक ढह गया और गिल अचानक काम से बाहर हो गए और अपने सपने का पालन करने के लिए स्वतंत्र थे। वह नृविज्ञान और पुरातत्व का अध्ययन करने के लिए कॉलेज गए। maya के पतन का कारण क्या हो सकता है, इसका उनका एहसास एक ब्रेनवेव में आया। यह एक स्पष्टीकरण था जो किताबों और अध्ययन से नहीं आया था, बल्कि सीधे अपने बचपन से। गिल ने 1950 के दशक में टेक्सास में विनाशकारी सूखे को याद किया, जब खेत सूख गए थे और आग लग गई थी। गर्म धूप वाले दिन अनंत लग रहे थे और उन्हें सूखे की शक्ति की भावनात्मक समझ के साथ छोड़ दिया गया था। उनके काम ने उन्हें एक नाटकीय निष्कर्ष पर पहुंचाया कि maya सभ्यता में लाखों लोग शामिल थे जो बहुत अचानक मर गए थे। उन्होंने महसूस किया कि maya को भारी सूखे का सामना करना पड़ा था, लेकिन उनके पास अपने सिद्धांत का समर्थन करने के लिए कोई सबूत नहीं था, इसलिए उन्होंने सुराग खोजने के लिए निकल पड़े। उन्होंने जिन पहले लोगों की ओर रुख किया, उनमें से एक पुरातत्वविद डॉ फ्रेड वाल्डेज थे। टेक्सास विश्वविद्यालय के वाल्डेज ने Belize के जंगलों में गहरे काम किया। उन्होंने संभावित कुल आबादी का अनुमान लगाने के लिए maya फार्मस्टेड की गिनती की। मिट्टी के बर्तनों के टुकड़ों ने उन्हें बताया कि जब क्षेत्र पर कब्जा कर लिया गया था और उनके काम ने उन्हें एक नाटकीय निष्कर्ष पर पहुंचाया कि maya सभ्यता में लाखों लोग शामिल थे जो बहुत अचानक मर गए थे। गिल जानते थे कि इसके लिए कुछ कारक जिम्मेदार हो सकते हैं, लेकिन उनमें से एक सूखा था। गिल की नज़र में इसने उनके सिद्धांत को मजबूत किया, लेकिन उन्हें अभी भी प्रत्यक्ष प्रमाण की आवश्यकता थी। यह अभिलेखागार को खंगालने का समय था। Mexico सिटी में आयोजित राष्ट्रीय रिकॉर्ड से पता चला कि 20वीं शताब्दी की शुरुआत में maya क्षेत्र में सूखा तीन साल तक चला था। यहाँ सबूत थे कि सूखा वास्तव में इस क्षेत्र में हो सकता है। इसके बाद उन्होंने Mexico के युकाटन प्रांत में स्पेनिश अधिकारियों के पुराने औपनिवेशिक रिकॉर्ड पर ठोकर खाई, जो बार बार सूखे के बारे में बताते थे। मुझे मदद के लिए यह गुहार मिली, वह कहते हैं। वर्ष 1795 में फसलें बहुत खराब थीं, वे अनाज से बाहर चल रहे थे और उन्हें डर था कि अतीत में उन्होंने जो भयानक मौत देखी थी वह फिर से दोहराने वाली थी, इसलिए उन्होंने मदद मांगी।
गिल के पास अब अतीत में विनाशकारी सूखे का सबूत था, लेकिन प्रमुख नौवीं शताब्दी में नहीं। तब उन्हें एक असाधारण संयोग का पता चला। उन्होंने मौसम विज्ञान पर सैकड़ों पत्रों का अध्ययन किया था, इससे पहले कि वह उत्तरी स्वीडन में dendrochronology, mass balance and glacier front fluctuations नामक एक पर ठोकर खाए। maya के पतन के समय उत्तरी यूरोप में बहुत ठंड थी, लेकिन संभवतः लिंक क्या हो सकता है? गिल मौसम संबंधी रिकॉर्ड पर वापस गए और पाया कि उत्तरी अटलांटिक में उच्च दबाव प्रणालियों में से एक बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में मध्य अमेरिका की ओर बढ़ गया था। यह maya क्षेत्रों में सूखे और उत्तरी यूरोप में अत्यधिक ठंड दोनों का समय था। लट्टू। निर्णायक प्रमाण। अपने प्रमुख में एक maya जलाशय का पुनर्निर्माण हालांकि परिस्थितिजन्य साक्ष्य मजबूत हो रहे थे, गिल के पास अभी भी नौवीं शताब्दी में maya क्षेत्रों में विनाशकारी सूखे का प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं था। आखिरकार उन्हें यह सबूत तब मिला जब फ्लोरिडा विश्वविद्यालय की एक टीम ने Mexico के युकाटन क्षेत्र में चिचनकानब झील का दौरा किया। वैज्ञानिकों ने पाया कि नौवीं शताब्दी सात हजार वर्षों के लिए इस क्षेत्र में सबसे शुष्क समय था। टीम को पिछले जलवायु में दिलचस्पी थी और झील के तल से मिट्टी के कोर लेकर उन्हें मापा। कीचड़ हजारों वर्षों में बना था, कीचड़ जितना गहरा था, गोले और बीज उतने ही पुराने थे। गेन्सविले में अपनी प्रयोगशालाओं में वापस, उन्होंने कोर के प्रत्येक भाग से छोटे गोले को देखा और विशेष रूप से उनमें बंद दो प्रकार के ऑक्सीजन, भारी और हल्के। उच्च वर्षा के समय से गोले की सतहों पर प्रकाश ऑक्सीजन का प्रभुत्व होता है। भारी ऑक्सीजन का अधिक मतलब है कि उस समय झील में पानी वाष्पित हो रहा था। नौवीं शताब्दी के एक कोर ने भारी ऑक्सीजन का एक असाधारण उछाल दिखाया। यह दर्शाता है कि यह सात हजार वर्षों के लिए इस क्षेत्र में सबसे शुष्क समय था। यह अंत में वह ठोस सबूत था जिसकी गिल तलाश कर रहा था, maya के पतन के समय असाधारण सूखा। उनकी खोज खत्म हो गई थी, लेकिन यह खोज की एक भावनात्मक यात्रा थी। एक निश्चित संतुष्टि है कि मैं आखिरकार समझ गया हूं कि maya के साथ क्या हुआ, लेकिन एक इंसान के रूप में यह सोचना भयानक है कि क्या हुआ।